AsslamuAlikum. आज हम बनाएंगे एकदम फूली फूली और क्रिस्पी aloo ki kachori. इसको बनाने के लिए हम कुछ ट्रिक्स एंड ट्रिक लगाएंगे, जिसको आप लास्ट तक देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अगर हम कौन सा ट्रिक लगाएं जिससे हमारी जो कचौरी है वो मुलायम ना हो और खस्ता ही बनी रहे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो सबसे पहले चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम ले लेंगे मैदा। मैदे से हम बना रहे हैं तो करीब दो कप मैदा लेंगे, उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से, और फिर इसमें डाल देंगे घी। करीब तीन से चार चम्मच घी डालना है और घी डाल के उसको मिला लेंगे। पहले सूखा सूखा ऐसे ही मिलाएंगे खूब अच्छी तरह से, और जब ये मिल जाएगा तो हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे, करीब आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा अजवाइन डालेंगे। तो उसको पहले हाथ से क्रश कर लेंगे जिससे इसकी खुशबू थोड़ी सी बढ़ जाए। फिर हम इसको इसमें डाल के फिर से मिलाएंगे। तो देखिए मुट्ठी बांधने के बाद खूब अच्छी तरह बन रहा है। इतना हमको घी रखना है। और फिर हम ले लेंगे पानी। आधा कप से पानी थोड़ा सा ज़्यादा इसमें लगेगा, तो पहले एक कप पानी लेंगे, जितनी ज़रूरत होगी उतना हम इसमें पानी डालेंगे और डाल के इसको मिलाएंगे। बहुत ज़्यादा इसको गूंदना नहीं है और बहुत सख्त आटा भी इसका नहीं लगाना, और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूंद लेंगे। तो आधा कप करीब पानी इसमें लग जाएगा। और फिर इसको मिला के रख देंगे रेस्ट के लिए, करीब दस मिनट के लिए इसको रख देंगे। तो पहले इसको थोड़ा सा मिला लेते हैं, मिला के इसको रख देंगे। फिर अब हम ले लेते हैं स्टफिंग के लिए आलू। तो छः से सात आलू ले लेंगे मीडियम साइज़ का, उसको उबाल लेंगे। उबाल के फिर इसको इस तरह से दबाते हुए खूब अच्छी तरह से मसल लेना है। बिल्कुल भी गुठली ना रहे, नहीं तो जो हमारी कचौरी है वो फट जाएगी। तो इसलिए इसको एकदम अच्छी तरह से एकदम स्मूथ मिलाना है और मिला के इसको रख देंगे साइड। फिर एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे और डालने के बाद सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच खड़ी धनिया और आधा चम्मच इसमें डाल देंगे सौंफ। इन दोनों से इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आएगी, तो इसको आप ज़रूर डालें। और फिर हम इसमें डालेंगे अदरक को चॉप करके एकदम छोटा छोटा टुकड़ा करेंगे, उसको डाल देंगे और डाल के इसको थोड़ी देर के लिए मिलाएंगे। जब ये इसका रंग बदल जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। करीब छः से सात हरी मिर्च ले लेंगे, बारीक बारीक उसको चॉप कर लेंगे, उसको डाल देंगे और उसको मिला लेंगे। तो इसको थोड़ी देर के लिए मिलाएंगे। जब इसका कलर बदल जाएगा, जब ये पक जाएगा तो फिर हमको इसमें डालना है कुछ और सूखे मसाले। तो उसके लिए हम हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्दी पाउडर डाल के इसको थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। ऐसे ही हमको पानी इसमें नहीं डालना है, ऐसे इसको थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। भून के फिर हम इसमें डाल देंगे आलू। तो आलू जितना हमने लिया था उतना इसमें डाल देंगे।
और उसको मिला लेंगे। और मिलाने के बाद कुछ और मसाले हमको इसमें डालने हैं। तो सबसे पहले हम आलू डाल लेते हैं और मिला लेते हैं। अब इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। अब डालेंगे अमचूर पाउडर, एक चम्मच एकदम भर के अमचूर पाउडर डालना है। आधा चम्मच डालेंगे मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे इसमें भुना हुआ ज़ीरा और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें गरम मसाला पाउडर। इन सबको डाल के अच्छी तरह से मिलाएंगे। इसको पकाएंगे थोड़ी देर के लिए, बस एक से दो मिनट ही पकाना है, बहुत देर तक नहीं पकाना है। जब ये पक जाएगा तो ऊपर से हम डाल देंगे हरी धनिया। हरी धनिया डाल के एक बार फिर से इसको मिला लेंगे और जब ये थोड़ा सा पक जाएगा तो फिर हम इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। ये ठंडा होता रहेगा। इधर हम अपना जो हमने आटा लगाया था उसको एक बार फिर से मिला लेंगे थोड़ा सा। अब हम इसको निकाल लेते हैं और निकाल के इसको पहले दो भाग करेंगे। तो चाहे आप चाकू ले लीजिए या फिर पिज़्ज़ा कटर आपके पास हो तो उससे कर लीजिए, बहुत आसानी से ऐसे कट जाता है। फिर इस तरह से हम रोल करेंगे और रोल करने के बाद फिर से हम इसको काट लेंगे। तो जितनी बड़ी आपको कचौड़ी बनानी है उतनी बड़ी हम लोई बना लेंगे। लोई बना के इसको रख देंगे, इसको सूखने नहीं देना है, ये बहुत जल्दी सूख जाता है तो इसको बंद करके हम रखेंगे आटे को। और फिर हम इस तरह से रोटी की तरह बेल लेंगे, पतला एकदम बेलना है। और बेलने के बाद हम इसमें लगाएंगे घी या तेल भी आप इसमें लगा सकते हैं। तो पहले हम इसको बेल लेते हैं। अब इसमें थोड़ा सा लगाएंगे करीब आधा चम्मच घी लगा के इसको पूरे में फैला लेंगे और फिर इस तरह से मैदा लेके थोड़ा सा डस्ट करेंगे और इसको फोल्ड करना है। जैसे मैंने फोल्ड किया ऐसे फोल्ड करिए। फिर से थोड़ा सा मैदा इसके ऊपर डालेंगे और फिर से फोल्ड करेंगे और इस तरह से इसको हाथ से चाहे दबा दीजिए या तो बेलन से इसको फिर दबा के थोड़ा सा चौड़ा करके एक बार थोड़ा सा बेल लेंगे और ऊपर से फिर से मैदा डालेंगे और फिर से ऐसे दबा दबा के फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से जब मुड़ जाएगा तो इसको बीच से दो भाग में काट लेंगे और काट के इसको इस तरह से लोई बनाएंगे और इसको फिर से बेलना है। तो बेलने के बाद हम इसमें जो हमने स्टफिंग बनाई है उसको रखेंगे। इस तरह से बनाने से ये बहुत ही जो हम कचौड़ी बना रहे हैं बहुत ही खस्ता बनेगी और बहुत सारे इसमें परतें बन जाएगी। आप चाहे तो इस तरह से बनाएं, चाहे तो जो नॉर्मल कचौरी बनती है उस तरह से भी बना सकते हैं। तो फिर हम इसमें जो आलू रख हमने बनाया है उसको रख देंगे। रख के चारों तरफ से फोल्ड करते हुए इसको पैक कर लेंगे और खूब अच्छी तरह से इसको दबाते हुए बंद करना है, जिससे बिल्कुल खुले नहीं, नहीं तो जो आलू है पूरा तेल में बिखर जाएगा। तो इसको इस तरह से बेलेंगे, बेल के बीच में रखेंगे हम आलू जो हमने आलू तैयार किया था स्टफिंग के लिए, उसको इस तरह से बीच में रखेंगे और बहुत ही आराम से फोल्ड करेंगे, दबाते हुए खूब अच्छी तरह दबाना है चारों तरफ से और थोड़ा सा इसे इस तरह से निकाल के इसको उसी में फोल्ड कर देना है। और इसको हम जो है ऐसे खुले में नहीं रखेंगे, किसी ऐसे डब्बे वगैरह में रखेंगे जिससे ये सूखे नहीं। तो देखिए इसको इस तरह से एक बार बेल के भी बना सकते हैं। तो आप चाहे हाथ हाथ के सहायता से उसको दबा दीजिए या तो फिर बे, बेलन से बेल के इस तरह से आप फिर से बना सकते हैं। और उसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके फिर वही जैसे मैंने बताया है बिल्कुल वैसे ही फिर उस तरह से बीच से काट के इसमें आलू रख के इसको बना लेंगे। बिल्कुल वही तरीका है। अब हम दूसरे तरीके से जो नॉर्मल जैसे कचौरी बनती है उस तरह से बनाते हैं। तो सबसे पहले कटोरी की तरह इसको बनाएंगे और बना के बीच में हम जो स्टफिंग है उसको रख लेंगे और फिर चारों तरफ से फोल्ड करेंगे। खूब अच्छी तरह से दबा के फोल्ड करना है, बिल्कुल भी खुला ना रहे। तो इस तरह से उसको फोल्ड करेंगे, खूब अच्छी तरह से दबाते हुए इसको फोल्ड कर लेंगे। ऐसे घुमाएंगे और घुमाकर फिर हम इसको वहीं पे दबा देंगे तो ये बिल्कुल भी खुलेगा नहीं। जहाँ लगे कि वहाँ से आलू निकल सकता है तो वहाँ पे इस तरह से आप दबा दीजिए और फिर हम ऐसे बना बना के रख लेंगे। फिर हम तेल चढ़ाएंगे। तेल को चढ़ाने के बाद हम जो है पहले ऐसे चम्मच डाल देंगे। चम्मच पे ही हम जो कचौरी है उसको रखेंगे, थोड़ी देर के लिए ऐसे रखेंगे और फिर उसको तेल में डालेंगे। डायरेक्ट तेल में नहीं डालना है, नहीं तो जो कचौरी है वो सीधे जाके तले में चिपक जाती है और फिर वहीं पे ये थोड़ा सा जल जाएगी या तो फिर उसी जगह पे चिपक जाती है। तो डायरेक्ट उसमें नहीं डालना है। और डाल के फिर धीमी आंच पे इसको थोड़ी देर के लिए पकाना है। फिर मीडियम आंच कर देंगे। मीडियम से भी थोड़ा सा कम ही रखेंगे, नहीं तो इसको बहुत ज़्यादा देर तक तेज़ रखना है और ना बहुत टाइम तक इसको धीमा रखना है। अगर बहुत टाइम तक इसको धीमा रखेंगे तो भी जो कचौरी है उसके अंदर से जो हमने आलू डाला है, आलू वो बिखर के बाहर निकल आएगा। तो उसको बहुत देर तक धीमा भी नहीं रखना है।
फिर इसको पलट देंगे। इसको चम्मच से इस तरह से हिलाते रहेंगे जिससे ये चारों तरफ से पक जाए। थोड़े थोड़ी देर पे इसको पलट देंगे। पलट के फिर तैयार कर लेंगे। एकदम खस्ता कचौरी हमारी तैयार है। ये देखिए जो हमने नॉर्मल कचौरी बनाई थी कितनी फूली फूली और करारी लग रही है। आप इस रमज़ान ज़रूर इसको बनाएं, सबको बहुत पसंद आएगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।